हाय दोस्तों, मैं Manoj sir, APS अपर निजी सचिव सामान्य हिंदी। तो देखिए दोस्तों, पत्र लेखन है, निम्नलिखित में किसके अंतर्गत नियुक्ति और छुट्टियों की स्वीकृति तथा पदवृद्धि आदि की सूचना दी जाती है? पत्र, परिपत्र, प्रेस विज्ञप्ति, कार्यालय आदेश। अगला देखिए दोस्तों, निम्न में से किसका प्रयोग सरकारी स्तर पर अधिकतर भारतीय गजटों में प्रकाशित सरकारी नियम, आदेश, अधिकार और नियुक्तियों की सूचना के प्रसंग में होता है? तो देखिए यहाँ पर कार्यालय आदेश, अधिसूचना, ज्ञापन, परिपत्र। तो यहाँ पर क्या होगा? अधिसूचना। फिर से देखिए दोस्तों, अगर निम्नलिखित में किसका प्रयोग सरकारी स्तर पर अधिकतर भारतीय गजटों में सरकारी नियम के आदेश, अधिकार, नियुक्ति की संरचना अधिसूचना होता है, ठीक है ना। कार्यालय आदेश में अधिकारी का हस्ताक्षर किस स्थान पर रहता है? नीचे दाहिने ओर होता है। अगला देखिए दोस्तों, जब कोई सरकारी पत्र कार्यालय ज्ञापन या ज्ञापन के एक से एक के साथ अनेक प्रेषितों को भेजा जा रहा है तब उसे क्या कहा जाता है? तो उसे परिपत्र कहा जाता है। अनुषांगिक टिप्पणी क्या होता है? मुख्य टिप्पणी के बाद अधिकारियों द्वारा लिखा जाने वाला। शासकीय पत्र के संदर्भ में कौन सा कथन गलत है? तो देखिए पत्र के सबसे ऊपर पत्र संख्या लिखते हैं, ये सही है दोस्तों। पत्र संख्या के ऊपर तिथि लिखी जाती है, ये गलत है दोस्तों। पत्र के बाईं ओर सेवा में लिखा जाता है, ये भी सही है। संबोधन महोदय बाईं ओर लिखा जाता है। अगला देखिए, यदि कोई पत्र सभी संबद्ध कार्यालयों को प्रेषित किया जाता है तो उसे क्या कहते हैं? व्यक्तिगत पत्र, कार्यालय आदेश, अधिसूचना, परिपत्र। तो ये क्या है? परिपत्र है। परिपत्र कब जारी किया जाता है दोस्तों? संबद्ध या अधीनस्थ कार्यालयों के साथ पत्राचार के समय, पत्राचार के समय। अगला देखिए, अर्धशासकीय पत्र के संदर्भ में कौन सा कथन गलत है? तो देखिए इसका स्वरूप व्यक्तिगत पत्र के समान होता है, ये सही है। वह पत्र अन्य पुरुष में लिखा जाता है, ये गलत है। अगला देखिए दोस्तों, औपचारिक शब्दों से आरंभ करने की आवश्यकता नहीं होती है, ये भी सही है। और प्रायः समान स्तर के अधिकारी के साथ एक ऐसा पत्र होता है, ये भी सही है। अगला देखिए, अधिसूचना प्रकाशित होती है सरकारी गजट में, सरकारी पत्रिका में, किसी भी पत्रिका में, सामान्य पत्र के रूप में। तो ये क्या है? सरकारी गजट में। जब कोई सरकारी पत्र ज्ञापन का कार्यालय कार्यालय ज्ञापन एक साथ अनेक प्रेषितों को भेजा गया हो तो उसे क्या कहते हैं? आदेश, अनुस्मारक पत्र, अधिसूचना, परिपत्र। तो ये क्या है? परिपत्र है। निम्नलिखित में कौन सा पत्र की विशेषता नहीं है? संक्षिप्तता, प्रेषक, क्रमबद्धता, विनयशीलता। तो ये क्या है? विनयशीलता है। यदि सभी राज्य सरकारों की कोई एक सरकारी पत्र भेजा गया हो तो उसे क्या कहते हैं? सूचना, परिपत्र, आज्ञापत्र, अधिसूचना। तो ये क्या है? परिपत्र है। अधिसूचना का प्रयोग किस क्षेत्र में नहीं किया जाता है? नियम है, आदेश है, कर्तव्य है, अधिकार है। तो क्या है? कर्तव्य नहीं किया जाता। अगला देखिए, सभी राज्य सरकारों को भेजे जाने वाला सरकारी पत्र कहलाता है अनुस्मारक, अधिसूचना, परिपत्र, कार्यालय आदेश। तो क्या है? परिपत्र है। निम्नलिखित में से कौन सा पत्र की विशेषता नहीं है? संक्षिप्तता है, प्रेषक है, क्रमबद्धता है, अग्रज। अग्रज नहीं है। अगला देखिए, जब एक अधिकारी दूसरे अधिकारी को व्यक्तिगत शैली में से पत्र लिखता है तो उसे क्या कहते हैं? शासकीय पत्र, अर्धशासकीय पत्र, टिप्पणी, कार्यालय ज्ञापन। तो अर्धशासकीय पत्र।
अधिसूचना का प्रयोग किस क्षेत्र में नहीं किया जाता है? नियम है, आदेश है, कर्तव्य है, अधिकार है। तो क्या है? कर्तव्य है। अगला देखिए, कौन सा कथन असत्य है, गलत है? तो देखिए, अर्धशासकीय पत्र मित्रतापूर्ण भाषा में लिखा जाता है, ये सही है। संबोधन के लिए प्री श्री लिखा जाता है, ये भी सही है। स्वनिर्देश के लिए भवदी लिखा जाता है, ये भी सही है। और डी ये गलत है दोस्तों। अगला देखिए, सभी राज्य सरकारों को भेजा जाने वाला सरकारी पत्र कहलाता है अनुस्मारक, अधिसूचना, परिपत्र, कार्यालय आदेश। तो ये क्या है? परिपत्र है। शासकीय पत्र की क्या विशेषता नहीं है? सरकारी पत्र की वैधानिक प्रामाणिक के रूप में प्रस्तुत किया जा सकता है। ऐसे पत्र अन्य पुरुष शैली में लिखे जाते हैं। ऐसे पत्र में व्यक्तिगत परिपत्र का अभाव होता है तथा ये पूर्ण रूप से औपचारिक होते हैं। डी, इस प्रकार के पत्रों की भाषा मित्रतापूर्ण नहीं होती, ये गलत है दोस्तों। निम्नलिखित में कौन सा विकल्प शासकीय पत्र से संबंधित नहीं है? तो शासकीय पत्र से संबंधित नहीं है तो देखिए इसमें क्या है, इस प, इस प्रकार के पत्र में नपे तुले संक्षिप्त एवं संतुलित शब्दों का प्रयोग किया जाता है, सही है। अगला देखिए, इस प्रकार के पत्रों में उत्तम पुरुष एक वचन शैली का प्रयोग किया जाता है, ये गलत है। और इस प्रकार के पत्रों की सरकारी कामकाज में सरकारी विभाग कार्यालयों द्वारा पत्राचार के लिए सबसे अधिक प्रयोग किया जाता है, ये सही है। और ऐसे पत्रों का एक निश्चित प्रारूप एक शैली होने के कारण पत्रों को लिखते समय उन प्रारूपों पर विशेष ध्यान दिया जाता है। अगला देखिए दोस्तों, निम्नलिखित में कौन सा विकल्प शासकीय पत्र से संबंधित नहीं है? तो देखिए इसमें शासकीय पत्र से संबंधित नहीं है तो यह सदैव अन्य पुरुषों अन्य पुरुष शैली में लिखे जाते हैं, ये सही है। यदि पत्र लंबा है तो कोई परिच्छेद में बांटा जा सकता है। इस पत्र के अंतर्गत प्रथम परिच्छेद या पैरों की संख्या नहीं लिखी जाती है और यह प्रायः समान स्तर के अधिकारी को लिखा जाता है, ये गलत है दोस्तों। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प शासकीय पत्र से संबंधित है? तो देखिए कभी-कभी पत्र गोपनीय होता है, संक्षेप इस पत्र का डीओ करता है। इस पत्र में अभिवादन के लिए प्रिय श्री आदरणीय मेरे प्रिय मेरे प्रिय श्री या प्रिय महोदय जैसे शब्दों का प्रयोग होता है। डी क्या है, सरकार के कामकाज में इस प्रकार के पत्रों का प्रयोग सबसे अधिक होता है। अगला देखिए, कौन अर्धशासकीय पत्र की विशेषता नहीं है? तो देखिए कौन सी विशेषता नहीं है, तो देखिए इस प्रकार के पत्रों का प्रयोग सामान्य स्तर के अधिकारियों के बीच होता है और इस प्रकार के पत्रों का प्रयोग किसी भी प्रकार की पूछताछ करने तथा किसी तथ्य पर ध्यानाकर्षित करने अथवा कोई सूचना देने या किसी विषय का स्पष्टीकरण करने या मांगने के संदर्भ में किया जाता है। और इस प्रकार के पत्रों में आवश्यकता पड़ने पर गोपनीयता लिख दिया जाता है, ये भी सही है। और इसमें संबोधन, अधोलेख आदि का प्रयोग नहीं किया जाता, ये गलत है। अगला देखिए दोस्तों, निम्नलिखित में निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सा विकल्प कार्यालय आदेश से संबंधित नहीं है? तो इस प्रकार के पत्र आदेशात्मक होते हैं तथा सदैव वरिष्ठ तथा कनिष्ठ को लिखे जाते हैं। ये राजभाषा अथवा वैकल्पिक राजभाषा में लिखे जाते हैं और ये सदैव राष्ट्रपति या राज्यपाल के नाम लिखे जाते हैं, ये गलत है दोस्तों। और इसका उल्लंघन करने वाले कार्मिकों पर अनुशासनात्मक दंडात्मक कार्रवाई की जाती है। अगला देखिए, कौन सी विशेषता कार्यालय आदेश से संबंधित नहीं है? तो नहीं है, देखिए यहाँ पर क्या है, नहीं है। यह संगठन की नीतियों और नियमों को सभी कार्मिकों तक पहुंचाने का सर्वोत्तम तरीका है, तो ये सही है दोस्तों। और इस पत्र में केवल पद सूचक उपाधियों का वर्णन होता है और शैक्षिक उपाधियों का नहीं, ये गलत है।
और इस पत्र का कार्यालय विभाग, मंत्रालयों तथा सरकार के नाम के बाद पत्र संख्या का उल्लेख करके आदेश दिया जाता है, ये सही है। और इस पत्र में संबोधन एवं अधोलेख आदि का नया लिखा जाता है, ये भी सही है। अगला देखिए, कौन सी विशेषताएँ कार्यालय आदेश से संबंधित है? इस पत्र के नीचे बाईं तरफ उन व्यक्तियों के नाम को लिखा जाता है जिनके लिए आदेश जारी किया जा रहा है तथा जिनको इनकी प्रतिलिपि भेजी जाने वाली है, तो ये सही है दोस्तों। और इसमें संक्षिप्तता तथा विषयगत वस्तुनिष्ठता होती है, ये गलत है। और यह सूचनार्थ होती है, ये भी गलत है। इसका प्रकाशन अनिवार्य रूप से राजपत्र में होता है, ये भी गलत है। अगला देखिए, इनमें कौन सी विशेषता अधिसूचना से संबंधित नहीं है? तो देखिए, भवदी के स्थान पर इसमें संबंधित पदाधिकारी का हस्ताक्षर उसी के नीचे दिए गए पदनाम लिखा जाता है, ये सही है। इस पत्र में प्रेषक का उल्लेख नहीं होता, इस विषय का संबोधन तथा भवदी आदि स्वनिर्देश का प्रयोग भी नहीं किया जाता, ये भी सही है। और इस पत्र में व्यक्तिगत अभिवादन या औपचारिकता का उल्लेख नहीं होता, ये भी सही है। और इस पत्र द्वारा सूचनाओं का संप्रेषण एक साथ कई कार्यालयाधीश पदाधिकारियों तक किया जाता है, ये गलत है। अगला देखिए, निम्नलिखित विकल्पों में परिपत्र, निम्नलिखित विकल्पों में परिपत्र से संबंधित कौन सा विकल्प भिन्न है? तो देखिए, इस पत्र की दिशा सदैव वरिष्ठ की कनिष्ठ कार्यालय की ओर से होती है, सही है दोस्तों। और इस पत्र के माध्यम से श्रम, समय और धन की बचत होती है, ये भी सही है। और इसकी रचना शैली सरकारी पत्र की भांति होती है, ये भी सही है। और यह राष्ट्रपति और राज्यपाल के नाम से की जाती है, गलत है दोस्तों। अगला देखिए, कौन सा विकल्प परिपत्र से अलग है? तो यह पत्र अनुभाग अधिकारी द्वारा जारी किए जाते हैं, ये सही है। और इस पत्र में संख्या का उल्लेख होता है परंतु विभागीय होता के कारण संदर्भ, संबोधन, अधोलिखित, ये गलत है। और इस पत्र में संक्षिप्तता, वस्तुनिष्ठता होती है, यह एक ही विषय पर लिखा जाता है, ये भी गलत है, ये भी गलत है। अगला देखिए, निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सा विकल्प अनुस्मारक स्मरण पत्र से संबंधित नहीं है? तो देखिए नहीं है तो इस पत्र को अंग्रेजी भाषा में रिमाइंडर कहा जाता है, ये बिल्कुल सही है। और इस पत्र का उद्देश्य स्मरण दिलाना ही होता है, ये भी सही है। और अनुस्मारक पत्र का रूप वही होता है जो पूर्व में भेजे गए पत्र का हो, यानी सरकारी पत्र का अनुस्मारक सरकारी पत्र के रूप में, अर्ध सरकारी पत्र का अनुस्मारक अर्ध सरकारी पत्र के रूप में, कार्यालय ज्ञापन का कार्यालय ज्ञापन के रूप में होता है, ये भी सही है और ये गलत है। अगला देखिए, निम्नलिखित विकल्पों में कौन सा विकल्प विज्ञप्ति से संबंधित है? तो देखिए, इस पत्र के माध्यम से सरकारी और गैर सरकारी प्रतिष्ठान अपनी किसी घोषणा, निर्णय, निश्चय, निर्देश एवं योजना आदि से संबंधित सूचनाएँ संबंधित व्यक्तियों तथा आम तक लोगों तक पहुंचते, ये गलत सही है। और यह ध्यानाकर्षण ये गलत है, इसमें उत्तर की आशा की जाती ये भी गलत है, इसमें ये भी गलत है। अगला देखिए दोस्तों, प्रतिवेदन से संबंधित भिन्न विकल्प का चयन करें। तो देखिए, यह पत्र हमेशा अपने उच्च अधिकारियों या अधिकारी को ही प्रस्तुत किए जाते हैं, ये सही है। और इस पत्र में संपूर्ण जानकारी क्रमिक रूप से लिखी जाती है, ये भी सही है। और इस पत्र की सरल भाषा एवं रोचक होती है, न कि साहित्यिक, ये भी सही है। इस पत्र की शैली विधिक एवं टकसाली होती है, गलत है दोस्तों। अगला देखिए, प्रतिवेदन लिखने के लिए किन बातों पर विशेष ध्यान देना चाहिए, इससे संबंधित भिन्न विकल्प का चयन करिए। तो ये देखिए क्या है, यह संक्षिप्त होना चाहिए, किसी घटना या कार्रवाई की मुख्य बातें इस पत्र में अवश्य होनी चाहिए, ये सही है।
और भाषा सरल और शैली सुस्पष्ट होनी चाहिए, ये भी सही है, ये गलत है। अगला देखिए, टिप्पणी लेखन से संबंधित भिन्न प्रकार का चयन करें तो अधिकारियों द्वारा टिप्पणी, मित्रों द्वारा टिप्पणी और संबद्ध लिपिकों द्वारा टिप्पणी और वित्तीय टिप्पणियां, तो इसमें क्या है, बी सही है। अगला देखिए, तार लेखन से संबंधित भिन्न विकल्प का चयन करिए, तो देखिए इसमें क्या है, इसकी जो शैली है वह अनुरोधात्मक और सिफारिश वाली होती है, सही है। निदेशक शब्द का सही अर्थ क्या होता है? संकेत, कथन, निम्न, आज्ञा, आदेश, डी सही है। निर्देश शब्द का सही अर्थ क्या है? संकेत, आज्ञा, आदेश, निम्न, तो क्या है? संकेत सही है। अगला देखिए दोस्तों, नियत शब्द का सही अर्थ क्या होता है? जिसे तय किया गया हो, जिसे तय न किया गया हो, तय किया गया हो, न किया गया हो, इनमें से कोई नहीं, तो ए सही है दोस्तों। अगला देखिए, टिप्पणी कार्यालयी शब्द का सही अर्थ क्या होता है? कार्यालयी विधा में लिखा गया नोट। अगला देखिए, टिप्पणी कार्यालय शब्द का सही अर्थ क्या होता है? टिप्पणी लेखन की विधि। और ज्ञाप कार्यालय शब्द का सही अर्थ क्या होता है? जानने के लिए दिया गया आलेख। अगला देखिए, शासकीय सरकारी पत्र किस प्रकार के पत्राचारों में प्रयुक्त नहीं होता है? तो देखिए नहीं होता है तो इसमें क्या है, एक देश की सरकार द्वारा दूसरे देश की सरकार को, एक सरकारी कार्यालय आदेश द्वारा कार्य विभाग को, केंद्र सरकार द्वारा राज्य या राज्यों को, राज्य सरकार द्वारा दूसरे राज्य या अन्य कई राज्यों को, राज्य सरकार द्वारा केंद्र सरकार को, एक सरकारी विभाग द्वारा दूसरे विभाग या कई विभागों द्वारा। डी गलत है। शासकीय पत्र की कौन सी विशेषता नहीं है? तो देखिए ये शासकीय पत्र पूर्णतः औपचारिक होता है, ये सही है, इसमें व्यक्तिगत बातों का उल्लेख नहीं, ये गलत है। सरकारी पत्र राजभाषा व वैकल्पिक राजभाषा में लिखा जाता है, ये सही है। इस पत्र में संसदीय शब्द का प्रयोग किया जाता है, ये भी सही है। अगला देखिए, इस पत्र का आलेख औपचारिक प्रारूप जैसा होता है। इसके माध्यम से विभिन्न अधिकारी के मध्य शासकीय प्रयोजनार्थ विचार विमर्श, वार्ता बैठक, ध्यानाकर्षण वाले विशिष्ट मामले, कतिपय गोपनीय मामलों इत्यादि संदर्भित कार्य व्यवहार संपादित किए जाते हैं। यह परिभाषा किस पत्र से संबंधित है? सरकारी पत्र, असरकारी पत्र, कार्यालय आदेश, अनौपचारिक पत्र। तो क्या है? अर्ध सरकारी पत्र। अगला देखिए, निम्नलिखित पंक्तियाँ किससे संबंधित है? किसी विभाग का कार्यालय द्वारा अपने कार्यरत अधिकारी कर्मचारियों हेतु समय समय पर जो सूचनाएँ जारी की जाती है, जिसके माध्यम से कार्यालय के वरिष्ठ अधिकारी द्वारा अपने अधीनस्थ अधिकारी कर्मचारियों को विभिन्न सेवा संबंधी सूचना जारी की जाती है। इसके अंतर्गत नियुक्ति, निलंबन, तैनाती, पदोन्नति, अवकाश स्वीकृति, स्थानांतरण आदि में आदेश अथवा संदेश की सूचना प्रदान की जाती है, तो कार्यालय आदेश है। अगला देखिए, जो पत्र किसी अधीन कार्यालय या अन्य किसी कार्यालय को सूचना, निर्देश, आदेश अथवा अनुदेश देने के लिए तैयार किए जाते हैं तो सरकारी कामकाज की प्रक्रिया में किसी भी अधीनस्थ कार्यालय या सहयोगी कार्यालय को सूचना, निर्देश, आदेश या अनुदेश देने के लिए जिस पत्र का प्रयोग किया जाता है, इस पत्र इस पत्र को किस नाम से संबोधित किया जाता है? परिपत्र है, अनुस्मारक है, अधिसूचना है, कार्यालय आदेश है। तो परिपत्र है। यह पत्र आलेखन का वह प्रारूप होता है जिसके माध्यम से लोग विषय अति महत्वपूर्ण मामलों में शासकीय निर्णयों, सूचनाओं, अन्य संवैधानिक आदेशों को सर्वसाधारण सूचनार्थ राज्य की गजट के रूप में प्रकाशित किया जाता है। इस पत्र को किस नाम से संबोधित किया जाता है? परिपत्र है, कार्यालय आदेश है, अधिसूचना है, अनुस्मारक है। तो यह अधिसूचना है। अगला देखिए, कौन कौन से कम से कम शब्दों में संदेश भेजने की पद्धति को क्या कहते हैं या किस नाम से इस पत्र को संबोधित किया जाता है? तार है, अधिसूचना है, कार्यालय आदेश है, अनुस्मारक है, तो तार है दोस्तों। अगला देखिए, पत्र व्यवहार का वह रूप जिसके माध्यम से किसी सरकारी कार्यालय में किसी विशिष्ट अथवा सामान्य मामलों में कार्यालय अथवा विभाग से दूसरे कार्यालय अथवा विभाग की को अंतर विभागीय अथवा अंतर अनुभागीय औपचारिक संदेश अथवा अनुदेश प्रसारित किए जाते हैं अथवा एक कार्यालय से किसी व्यक्तिगत मामले में किसी मनुष्य को औपचारिक सूचना भेजी जाती है, तो इस तरह के पत्र को हम किस नाम से जाना जाता है? कार्यालय पे ज्ञाप, कार्यालय आदेश, अधिसूचना, अनुस्मारक। तो कार्यालय ज्ञाप। अगला देखिए, कार्यालय ज्ञाप को संक्षेप में क्या कहते हैं? परिपत्र कहते हैं, ज्ञाप कहते हैं, शासकीय पत्र कहते हैं और शासकीय पत्र कहते हैं। तो बी है ज्ञाप है। और औपचारिक पत्र से संबंधित क्या है कि निम्नलिखित में कौन सा अनौपचारिक पत्र का उदाहरण है? तो मोहल्ले में बिजली की समस्या के लिए जिलाधिकारी को लिखा गया पत्र, बहन के विवाह में शामिल होने के लिए मित्र को लिखा गया पत्र, ये सही है दोस्तों। गांव में पुस्तकालय खुलवाने हेतु जिला परिषद के अध्यक्ष को लिखा गया पत्र। डी क्या है? प्रधानाचार्य को दो दिनों के अवकाश के लिए प्रार्थना पत्र। अगला देखिए, व्यवसायिक पत्र के संबंध में सही कथन कौन सा है? तो देखिए इसमें क्या है, ऐसे पत्रों को किसी विशिष्ट नियम, शब्दावली अथवा रूपरेखा की कोई आवश्यकता नहीं होती, ये गलत है दोस्तों। ऐसे पत्रों में संबोधन महोदय, महाशय आदि शब्दों द्वारा किया जाता है, ये सही है। और किसी कंपनी के मैनेजर से सामग्री या माल से संबंधित प्रचार, ये भी सही है। अगला देखिए, पत्र के संबंध में निम्नलिखित में किसको अभिवादन कहते हैं? पिता पुत्र, सुभाषकी, प्रिय पुत्र और आपका स्नेहीकांत, तो सुभाषित है। अगला देखिए, अपने विद्यालय की किसी मनोरंजन घटना का वर्णन करते हुए मित्र को लिखा गया पत्र किस कोटि के अंतर्गत आता है? शासकीय, अशासकीय, वैयक्तिक, व्यवसायिक। तो ये क्या है? वैयक्तिक है। अगला देखिए, कक्षा दस के छात्र ने अपनी अनुपस्थिति दंड माफ करने के लिए प्रधानाध्यापक को पत्र लिखा, उसका यह पत्र किस वर्ग में आएगा? निमंत्रण पत्र, आवेदन पत्र, व्यवसायिक पत्र, व्यापारिक पत्र। तो क्या है? आवेदन पत्र है। व्यक्तिगत पत्र किनके माध्यम से लिखा जाता है? व्यवसायिक के माध्यम, सरकारी अधिकारियों के माध्यम, सगे संबंधी मित्रों के माध्यम, पाठक और संपादन के। तो ये क्या है? सी है। बड़ों के लिए उपयुक्त अभिवादन का चयन कीजिए। सप्रेम नमस्कार, सदा अरे सादर प्रणाम, स्नेह और चिरंजीवी। तो ये क्या है? सादर प्रणाम है। अगला देखिए, यदि आपको अपने मित्र को पत्र लिखना पड़े तो संबोधन में लिखेंगे आदरणीय मित्र, पूजनीय मित्र, प्रिय मित्र, महोदय। तो ये क्या है? प्रिय मित्र है। मच्छरों के प्रकोप से संबंध में शिकायत पत्र लिखना हो तो किसे लिखेंगे? माननीय स्वास्थ्य अधिकारी को, प्रधानमंत्री जी को, माननीय प्राध्यापक जी को, माननीय शिक्षा मंत्री को। तो माननीय स्वास्थ्य मंत्री अधिकारी को। निम्नलिखित में किसमें, निम्नलिखित में कौन सा पत्र व्यक्तिगत पत्र की श्रेणी में आएगा? व्यापारिक पत्र, प्रार्थना पत्र, मित्र को, संपादन के नाम। तो ये है मित्र को। अगला देखिए दोस्तों, गंदगी की समस्या से पीड़ित मोहल्ले वासियों की ओर से नगर पालिका अध्यक्ष को लिखा गया पत्र निम्नलिखित में किस श्रेणी के अंतर्गत आता है? प्रार्थना पत्र, आवेदन पत्र, व्यापारिक पत्र, शिकायती पत्र। तो यह शिकायती पत्र है। यदि आपको अपने पत्र आप, यदि आपको अपने पत्र को पत्र लिखना पड़े तो संबोधन में लिखेंगे आदरणीय मित्र, पूजनीय मित्र, प्रिय मित्र, महोदय। तो यह है प्रिय मित्र, प्रिय मित्र है। कौन सा कथन असत्य और गलत है? तो देखिए, अशासकीय पत्र मित्रतापूर्ण भाषा में लिखा जाता है, संबोधन के लिए प्रिय लिखा जाता है और स्वनिर्देश के लिए आपकी साध्वी लिखा जाता है और इसमें भेजने वाले हस्ताक्षर करके पद का उल्लेख नहीं गया, गलत है दोस्तों।
मच्छरों की समस्या से पीड़ित मोहल्ले वासियों की ओर नगर पालिका अध्यक्ष को लिखा गया पत्र निम्नलिखित में से किस श्रेणी के अंतर्गत आएगा? प्रार्थना पत्र, आवेदन पत्र, व्यापारिक पत्र और शिकायती पत्र। तो ये क्या है? शिकायती पत्र है। निम्नलिखित में कौन सा पत्र व्यक्तिगत पत्र की श्रेणी में आएगा? व्यापारिक पत्र है, प्रार्थना पत्र है, पिता को पत्र है, संपादन के पत्र है। तो ये क्या है? पिता को पत्र है। कौन सा पत्र औपचारिक पत्र के अंतर्गत नहीं आता है? व्यक्तिगत पत्र है, अनुस्मारक पत्र है, अधिसूचना पत्र है, परिपत्र है। तो अधिव्यक्तिक पत्र है। एक विद्यार्थी को अपने स्कूल के प्रधानाचार्य को अभिवेदन में क्या नहीं लिखना चाहिए? निवेदक, भवदी और आपका आज्ञाकारी शिष्य प्रार्थी। तो ये क्या है? निवेदक है। अगला देखिए दोस्तों, प्रदूषित पानी से महामारी की आशंका के संबंध में शिकायती पत्र लिखना हो तो किसे लिखेंगे? मानवीय स्वास्थ्य अधिकारी को लिखेंगे। अगला देखिए, बाढ़ पीड़ितों की सहायता के संबंध में पत्र लिखना हो तो किस अधिकारी को पत्र लिखेंगे? लेखाधिकारी महोदय को, जिलाधिकारी को, कुलपति महोदय को, आचार्य महोदय को। तो जिलाधिकारी महोदय को। अपने पत्र को पत्र लिखना हो तो संबोधन किया जाता है माननीय महोदय को, प्रिय मित्र को, पूजनीय को, प्रिय आत्मज को। तो क्या है? प्रिय आत्मज को है। व्यक्तिगत पत्र के संबंध में असत्य कथन क्या है? तो देखिए, इन पत्रों में आपसी संबंध का कोई प्रभाव पत्र नहीं है, ये डी सही है। व्यक्तिगत पत्र लिखते समय अपने मित्र को पत्रारंभ समापन करते समय अभिवादन के लिए किन शब्दों का प्रयोग करेंगे? प्रिय मित्र, अभिन्न प्राण, प्रियतम तुम्हारे ही, प्रियतम शुभेच्छुक, परम प्रिय शुभाकांक्षी। तो ये ए सही है। अगला देखिए, अपने माता पिता को पत्र लिख रहे हैं तो पत्र के आरंभ में किन शब्दों का प्रयोग करेंगे? महोदय, प्रिय, प्रियवर, श्राद्धे। तो श्राद्धे है। आप, आप व्यवसाय संबंधी पत्र लिख रहे हो तो संबोधन के लिए किन शब्दों का प्रयोग करेंगे? प्रिय महोदय, परम परम प्रिय, मित्रवर, बंधुवर। तो क्या है? प्रिय महोदय। अगला देखिए, आवेदित पत्र के लिए आवेदन करते समय पत्र में किस प्रकार का संबोधन किया जाता है? माननीय महोदय, भवदी, प्रार्थी, पूज्य। तो माननीय महोदय। व्यावसायिक पत्र का समापन करते समय किन शब्दों का प्रयोग नहीं करेंगे? भवदी, निवेदक, आपका और स्नेहाकांक्षी। अगला देखिए, आवेदक पत्र का समापन करते समय किन शब्दों का प्रयोग नहीं करेंगे? भवदी, विनीत, प्रार्थी, आपका आज्ञाकारी, स्नेहाकांक्षी। तो स्नेहाकांक्षी है। कार्यालय पत्र का व्यवहार करते समय किन शब्दों का प्रयोग नहीं करेंगे? आदरणीय संपादक महोदय, महोदय, मान्यवर, कृपाकांक्षी। तो कृपाकांक्षी है। अगला देखिए, व्यवसायिक पत्र का आरंभ करते समय किस शब्दों का प्रयोग करना चाहिए? प्रिय महोदय, आदरणीय महोदय, श्राद्धि, परम आदरणीय। तो प्रिय महोदय। अगला देखिए, उच्च शिक्षा से संबंधित अनुमोदित शिक्षकों को स्थायीकरण के संबंध में किसको संबोधित करके पत्र लिखा जाएगा? शिक्षा निदेशक, उच्च स्तर, उच्च शिक्षा, उत्तर प्रदेश। तो ये सही है। अगला देखिए, क्षेत्रीय स्तर पे लोक, लोकल स्तर पे आए दिन अपराध की बढ़ती घटनाओं के रोकथाम के लिए किसको पत्र लिखा जाएगा? थानाध्यक्ष, चौकी इंचार्ज, जिला अधिकारी, कमिश्नर। तो थानाध्यक्ष को लिखा जाएगा। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा दोस्तों, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, धन्यवाद।